आप सभी को प्रणाम, गुड मॉर्निंग। और आज बीएड आया, बीएड और बीटीसी वालों के मामले को लेकर लगातार जो इस समय मुद्दा चल रहा है वो बड़ा ही गर्म है और यह मामला आपका SUPREME COURT में विचाराधीन है। तो इस पर कुछ खास ये न्यूज़ है कि कल सुनवाई होने वाली है SUPREME COURT में, ठीक है। और आपको बताते चले जैसे कि ये मामला काफ़ी लोग मैसेज करते हैं या काफ़ी पूछते हैं, इसलिए मैंने इस पे वीडियो बना दिया कि क्या डीएलएड वालों का भी रिजल्ट नहीं मिला है। तो भाई मैं डीएलएड और बीएड ये दोनों को लेके आपसे बता दूँ कि ना तो बीएड का बटा है ना बीटीसी का बटा है। जबकि जब शुरुआत शुरुआत में यह पता चला था कि आयोग की तरफ से रिजल्ट सभी ज़िलों मतलब सभी डायट पे वितरण किए जा रहे हैं, बट सिर्फ सुनने में आया था, कुछ क्लियर पता नहीं चला उसके बाद, और ना ही किसी छात्र को कोई रिजल्ट बटा है, ठीक है। अब आपको बताते चलें कि उस समय ये कहा गया था कि बीटीसी का रिजल्ट अगर वितरण होगा तो बीटीसी वालों को वितरण होगा, बीएड वालों का रोका जाएगा, और बीएड वालों के लिए जब तक SUPREME COURT का आर्डर नहीं आ जाता है तब तक ना वितरण होगा ना रोका जाएगा। तो ये मतलब जब भी SUPREME COURT से कल देखिए, कल सुनवाई है SUPREME COURT में इस पे बीएड और बीटीसी वाले मामले में। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि यार मुझे नहीं लगता कि ये बीएड बीटीसी को निकाला जाए, बीएड बीटीसी वाले मामले में बीएड को निकाला जाएगा। जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि संभवतः दोनों दोनों को कंबाइंड कर दिया जाएगा। रीज़न कि चुनाव है, चुनाव के समय ऐसा इतना बड़ा गेम कभी सरकार नहीं खेल सकती है, ये जहाँ तक मुझे उम्मीद है। दूसरी बात यह है कि शायद SUPREME COURT ने यह भी कहा है कि एनसीटीई इसका फैसला करेगी। एनसीटीई अगर कहेगी कि हाँ हम बीएड वालों को करवा लेंगे तो वो कर, कोर्ट का भी आदेश हो जाएगा। अगर एनसीटीई कह देती है कि नहीं बीएड को बाहर किया जाएगा प्राइमरी लेवल से, तो हो सकता है बाहर भी कर दिया जाए। लेकिन एनसीटीई भी तो भाई भारत सरकार के अंडर ही चलती है, तो सारी चीज़ें मैनेज हो सकती हैं। लेकिन देखिए क्या होता है, अभी कुछ कहना थोड़ा मुश्किल है। वैसे सर्वोपरि माननीय कोर्ट है और कोर्ट का आर्डर क्या आता है ये चीज़ें पता चलेंगी। और कल सुनवाई है तो देखते हैं देखते हैं सुनवाई कब तक हो जाती है। जस्टिस अनिरुद्ध रोज और सुधांशु धूलिया जी के कोर्ट में ये मामले का सुनवाई चलेगा बीएड और बीटीसी वालों का, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और रिजल्ट ना बीटीसी का बटा है ना बीएड का बटा है, तो इसलिए आप लोग बिल्कुल धैर्य बनाए रखें। मुझे जहाँ तक उम्मीद है जब भी रिजल्ट बटेगा वो सबका बटेगा। कल देखिए इस पर फैसला क्या आता है और जो भी फैसला आएगा एक बार हम लोग अपडेट करेंगे।
आगे कमेंट्स हैं। आए आगे कमेंट है मयंक कुमार भाई का, आप एक अच्छे छात्र नेता हैं। जी मयंक भाई साहब, बहुत बहुत दिल से, तहे दिल से धन्यवाद। आ, मैं अच्छा या बुरा तो नहीं जानता, लेकिन इतना जानता हूँ जो भी कार्य करिए ईमानदारी से करिए। और दूसरा आपका मामला है निधि चौहान, प्लीज़ आप इफोर्ट करते रहिए, आपसे ही उम्मीद है बस। तो जी हम बता दें कि अपने तरफ से ईमानदारी से आदमी प्रयास कर रहा है, जहाँ तक लड़ाई लड़ी जा रही है कि जीत मिले, इससे हम लोग पीछे नहीं हटे हैं, ना कभी हटेंगे। और दीपिका राय जी <clears throat> आपसे उम्मीद है सर। जी देखिए, उम्मीद तो कोर्ट से, हमें तो उम्मीद से, कोर्ट से उम्मीद है। और ठीक है, मैं जानता हूँ कि जब भी कोई आगे रहता है तो हर व्यक्ति कहीं ना कहीं उम्मीद लगाए बैठा रहता है। तो हम लोग अपने तरफ से पूरा प्रयास कर रहे हैं कि इसके लिए आदमी जो भी हो सके बढ़िया कर सके और जितना हो सके जल्दी कोर्ट से हम आर्डर ले सकें, ठीक है। तो आदमी प्रयास कर रहा है, ऐसा नहीं है। और U P T E T दो हज़ार इक्कीस वाले मामले पे मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि कल सुनवाई दस तारीख को इलाहाबाद हाई कोर्ट में यहाँ भी लगा है, ठीक है। तो माननीय कोर्ट में कल सुनवाई है और सुनवाई काफ़ी लंबी डेट मिले, लंबी मतलब सीरियल नंबर लंबा मिला है। तो देखते हैं क्या होता है, जैसा भी होगा कल हम आप लोगों को जो भी होगा मैं अपडेट कर दूंगा। और साथ ही ये भी बताना चाहूँगा कि अपर प्राइमरी को लेके लगातार लोग जो कमेंट कर रहे हैं कि सर अपर प्राइमरी, मैं एक दिन थोड़ा फ्री समय लेके, कल इलाहाबाद में यूनिवर्सिटी में एक कार्यक्रम है, थोड़ा व्यस्तता रहेगी, मैं अपर प्राइमरी के लिए पूरे बाकायदे वीडियो बना दूंगा। और भी बहुत सारे कमेंट्स हैं, उन कमेंट्स पे भी मैं वीडियो बना दूंगा। और एक चीज़ कहते चलूँ, मैं कमेंट्स पे इसलिए वीडियो बना देता हूँ, कमेंट्स पे बहुत सारी चीज़ें विस्तार से नहीं बताई जा सकती हैं और उन्हीं चीज़ों को अगर मैं वीडियो बना के रिप्लाई कर दूँ तो वो ज़्यादा बेस्ट समझ आ सकता है हर किसी को, इसलिए बना देता हूँ। तो धन्यवाद।